केंदर सरकार ने चना की कीमतों में आ रही तेजी को नियंतरित करने के मकसद से इसके आयात को शुलक मुक्त करने का फैसला किया है. लेकिन इससे इसके भाव घटने की बजाए चड़ गए. जानकारों के मुताबिक आगे भी चना के भाव तेज रह सकते हैं क्योंकि इस साल इसकी पैदावार कम है साथ ही आयातित चना घरेलू बाजार में इसके भाव की तुलनाा में महेंगा पड़ रहा है केंद्र सरकार ने 3 मई को चना के आयात पर लगने वाले शुल्क को हटाने की घोशना की थी जिसके चलते दिल्ली में 4 मई को चना के थोक भाव 6,350 से 6,400 रुपए थे जो आज बढ़कर 6,650 से 6,700 रुपए क्विंटल हो गए इस दौरान महाराष्ट्र की अकोला मंडी में भी चना के भाव 300 रुपए चड़कर 6,450 से 6,550 रुपए क्विंटल हो चुके हैं सरकार ने आयात शुल्क चना के भाव कम करने के लिए हटाया था लेकिन चना के दाम घटने की बजाए बढ़ गए इंडिया पलसेस एंड ग्रेंस एसोसियेशन के सचिव सतीश उपाध्याय का कहना है कि सरकार ने भले ही चना के बढ़ते भाव पर अंकुष लगाने के लिए इसके आयात को शुल्क मुक्त किया हो लेकिन अब तक इस फैसले से चना के भाव घटे नहीं है बलकि इसके दाम आज ही एक सो से एक सो पचास रुपए क्विंटल चर गए आयात शुल्क हटने के बाद भी चना महेंगा होने की वजह इसका उतपादन कम होना है चना के उतपादन का सरकारी अनुमान एक सो बीस लाक टन है लेकिन उद्योग का अनुमान असी लाक टन का है जबकि चना की खपत करीब एक सो लाक टन है बाजार जानकारों का कहना है कि सरकार ने अपना बफर स्टॉक बढ़ाने के लिए बाजार भाव पर चना की खरीद करने की घोशना की है ऐसे में दाल मिल संचालक और स्टॉकिस्ट भी चना की खरीदने के लिए सक्रिय हो गए है जिससे चना की कीमतों में तेजी आ रही है बाजार जानकारों के अनुसार आगे लंबी अवधी में चना की कीमतों में तेजी का रुख जारी रह सकता है उपाध्याय ने कहा कि भारत की मांग से वैश्विक बाजार में चना महेंगा हुआ है वर्तमान वैश्विक भाव पर आयातित चना घरेलू बाजार में चना के भाव से महेंगा है इसके साथ ही भारत में तंजानिया से चना का आयात अगस्त के बाद ही होने की संभावना है आस्ट्रेलिया से भी चना का आयात नई फसल के बाद नवंबर से होने के आसार है जाहिर है फिलहाल चना के आयात की ज्यादा संभावना नजर नहीं आ रही है ऐसे में आगे चना की कीमतों में तेजी जारी रह सकती है कारोबारियों के मुताबिक चना के भाव 8,000 रुपए से 10,000 रुपए क्विंटल तक जा सकते हैं Bureau Report Market Times TV